तो जैसा कि हम लोगों को पता है, हम लोग Basic से English सीख रहे हैं और आज हमारा वीडियो है was were का। तो इसके पहले मैंने was were का एक वीडियो और आप लोगों के लिए दिया था, ठीक है, तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर हम Basic से बात करें तो ये पार्ट नंबर 4 है, मतलब दो वीडियो आपको मिला था use of am,is,are का। तो चलिए हम लोग आज आगे बढ़ते हैं टाई मतलब ये was were का अगले सेंटेंस में, ठीक है। तो इसके पहले मैंने जो सेंटेंस बताया था वो निगेटिव नहीं था, ठीक है। तो आज हम लोग निगेटिव सेंटेंस को देखने वाले हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने लिखा हुआ है निगेटिव सेंटेंस, नहीं लगा रहता है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर देख लीजिए इसका, सब्जेक्ट प्लस वाज या वर, उसके बाद not plus O W. देखिए वही स्ट्रक्चर सेम है, यहाँ पर सिर्फ हम क्या कर दिए, वाज या वर कर दिया। आप लोगों को पता है, सॉरी एगो खाली नॉट बढ़ा दिया और ज़्यादा कुछ नहीं किया। आप यहाँ पर देखिए मेरे दोस्त, आपको मैंने बताया था पीछे, याद करिए कि आई हो या फिर आई हो, ही हो, सी हो, इट हो, या फिर एगो नाम हो, या फिर any singular subject, any singular, uh, subject, इसके साथ क्या लगाएंगे मेरे भाई, तो वाज लगाएंगे, यही ना बताए थे। और आपको क्या बताए थे कि वी हो, यू हो, या फिर दे हो, या फिर दो गो नाम हो। मान लीजिए हमने लिखा राम एंड श्याम, ठीक है, और या कोई प्लुरल सब्जेक्ट हो, कोई भी प्लुरल, प्लुरल समझ रहे हैं ना, प्लुरल का मतलब ये हो जाता है एक से ज़्यादा, और सिंगुलर का मतलब केवल एक। तो इसके साथ क्या लगाएंगे मेरे भाई, तो वर। तो ये चीज़ आपको हम बता चुके थे ऑलरेडी, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज के इस सेंटेंस को फटाफट देख लेते हैं, अब देर नहीं करना है, अब हम लोगों को सीखना है तो सीखना है, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर मैं आपको, अ, स्पीकिंग का भी वीडियो लेकर के आ रहा हूँ आपके लिए बहुत ही जल्द, मतलब जिसमें मैं आपको शुरू से स्पीकिंग करने के लिए सिखाऊंगा, how to speak fluently in English, आप English में स्पीक कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग फटाफट देखते हैं पहले इस सेंटेंस को। देखिए यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है आप लोग, तो आप लोग का हो जाएगा यू। और देखिए स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस वाज या were plus not plus O W. तो यहाँ पर देखिए यू के साथ आप क्या लगाएंगे, यहाँ देख लीजिए, ठीक है। तो वर लगेगा सर, तो यू है इसी में, तो वर हो जाएगा यू के साथ। अब देखिए क्या लगाना है, नॉट नहीं लगा हुआ है तो नॉट तो लगाना ही है। और पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम लोग, भाई आप लोग किसान हैं, मतलब बहुत सारा किसान है, एक किसान नहीं है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, फार्मर्स लगा देंगे। क्या लगा देंगे, फार्मर्स, ठीक है। बहुत आसान है, जरा सा भी आपको घबराने की टेंशन नहीं है। अब देखिए बच्चे खुश नहीं थे, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि चिल्ड्रन, या देखिए अगर खास बच्चे हैं तो यहाँ पर the children भी लगा सकते हैं आप, ठीक है, अगर खास का बोध हो रहा है तो। ऐसे तो द लगता नहीं है प्लुरल के साथ, ठीक है, the children. अब देखिए यहाँ पर वर हो जाएगा। सर वर क्यों होगा, वाज क्यों नहीं होगा, क्योंकि प्लुरल है, और प्लुरल के साथ मैंने आपको क्या सिखाया है कि वर लगाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा the children वर, उसके बाद नॉट लगाना है, इसके बाद नॉट लगा दिए, उसके बाद खुश का क्या हो जाएगा, हैप्पी, ठीक है।
बहुत आसान है, कुछ ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत है नहीं, एकदम पूरा बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। हर एक चीज़ मैं आपको सिखा दूंगा, इससे बड़ा बड़ा सेंटेंस भी बाद में बनाने के लिए आपको ज़रूर बताऊंगा, बस आप देखते रहिए सिर्फ क्लासेस, ठीक है। उसके बाद देखिए हम लोग नियमित नहीं थे, तो क्या करेंगे बताइए, हम लोग का वी हो जाएगा, वी के साथ वर ही लगेगा, आप लोगों को पता है we were. इसको कुछ लोग वेयर भी पढ़ते हैं, लेकिन ब्रिटिश Pronunciation में ज़्यादातर वर ही ठीक रहता है, ठीक है। तो we were, उसके बाद नॉट, और नियमित का अंग्रेजी हो जाता है regular, R E G U L A R, ठीक है। तो बहुत आसान है, कुछ ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए मौसम साफ था, तो आप इसको कह सकते हैं the weather, और मौसम साफ नहीं था सॉरी, तो वाज हो जाएगा, वाज था है, नॉट साफ का सर तो क्लियर, तो हो गया the weather was not clear. देखिए ये रहा सब्जेक्ट, इसके बाद वाज या वर लगाना है कुछ, तो वाज लग गया सर इसके साथ वाज। तो मौसम के बारे में बात हो रहा है, देखिए मौसम का मतलब क्या, आकाश में होता है, कहने का मतलब यह है इसमें कोई सिंगुलर प्लुरल नहीं होगा, ठीक है। और एक तरह से ये कह सकते हैं कि काउंटेबल नाउन के अंतर्गत नहीं है, तो इसके साथ आप वाज लगा दीजिए। जैसे पानी है तो पानी के साथ भी आप वाज लगा सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसमें सिंगुलर प्लुरल होगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए क्लियर, मैं अपराधी नहीं था, ठीक है, तो आई हो जाएगा, I was, आई के साथ वाज लगेगा, यहाँ पर देखिए लिखे हुए हैं पूरा, ठीक है। तो I was, उसके बाद क्या हो जाएगा not, I was not a criminal. बहुत सिंपल है सर, एक क्यों लगा है सर, क्योंकि मैं अपराधी नहीं था, मतलब एगो एक का बोध हो रहा है इसे, ठीक है। मैं अपराधी, सिर्फ आप क्रिमिनल लगा दीजिएगा तो गलत हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, I was not a criminal, ठीक है। अब देखिए आकाश, तो आकाश साफ नहीं था, तो the sky आप लोगों को पता है कि आकाश दुनिया में एक ही गो है, तो सिंगुलर तो हुआ ही, आप समझ ही रहे हैं। तो the sky was, उसके बाद क्या हो जाएगा नॉट, और साफ का क्या हो जाएगा क्लियर। आ, बहुत आसान है। अब देखिए तुम कभी नहीं थे, तो तुम का क्या हो जाएगा सर, तो यू, यू के साथ क्या लगेगा यहाँ पर देख लीजिए, यू के साथ क्या लगेगा, we you they, इस सब के साथ वर लगेगा, तो वर लगा देते हैं चलिए। और नॉट है तो नॉट। कवि का अंग्रेजी सर क्या हो जाएगा, तो पोएट्स हो जाएगा सर यहाँ पर। ओ सॉरी पोएट्स नहीं, देखिए यही तो गलत हम लोग करते हैं ना, यहाँ पर पोएट नहीं होगा, यहाँ पर देखिए समझिएगा, तुम कभी नहीं थे मतलब एक कवि का बात हो रहा है, तो एक कवि का बात हो रहा है तो क्या दे देंगे, ए पोएट दे देंगे, यहाँ पर क्या दे देंगे, ए पोएट, ठीक है। देखिए बहुत आसान है, you were not a poet, ठीक है। वह लड़का खुश नहीं था, तो क्या करेंगे बताइए, यहाँ पर क्या करेंगे, पहले वह लड़का का अंग्रेजी लिख देंगे डाइट बॉय, ही बॉय नहीं लिखिएगा, ही बॉय वो ठीक नहीं होता है, क्योंकि नाउन प्रोनाउन एक जगह यदि सटा रहे तो grammar का थोड़ा सा खिलाफ हो जाता है, तो यहाँ पर डाइट का इस्तेमाल करें अगर इस तरह से आए। वह लड़की के लिए आप डाइट गर्ल का इस्तेमाल करें, ठीक है। तो डाइट बॉय, उसके बाद क्या हो जाएगा, वाज, वाज not, और खुश का सर क्या हो जाएगा, तो हैप्पी दे दीजिए यहाँ पर, हैप्पी हैप्पी क्या तो यह था निगेटिव सेंटेंस जो कि हमने देखा। एक एक करके आप सेंटेंस को अपने कॉपी में लिख लीजिए और उसको बनाइए। इससे बड़ा बड़ा सेंटेंस भी मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल अभी Basic से English सिखा रहे हैं, छोटा छोटा सेंटेंस ही। चलिए आगे हम लोग और देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस मतलब हो जाता है प्रश्नवाचक वाक्य, ठीक है। प्रश्नवाचक वाक्य मतलब वैसा वाक्य जिससे प्रश्न का बोध हो, जिसमें मान लीजिए आप किसी को क्वेश्चन पूछते हैं तो वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है, ठीक है। अब कहिएगा सर इंट्रोगेटिव सेंटेंस कैसा होता है, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस तो दो तरह का हो सकता है। एक तो आप क्या से, मतलब क्या से सेंटेंस को शुरू करिएगा तो वो भी इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है, और एक होता है बीच में क्यों, कैसे, कहाँ, कब लगा रहता है। जैसे क्या मैं दुखी हूँ, तो ये क्या से शुरू हुआ, वह क्यों दुखी था, तो ये बीच में क्यों था, समझ रहे हैं। तो कहने का मतलब इस तरह का दो तरह का इंट्रोगेटिव होता है। एक को हम लोग बोलते हैं नंबर वन देखिए लिखे हुए यस नो, एक को बोलते हैं यस नो इंट्रोगेटिव, ठीक है। सर ये यस नो क्या हुआ, तो क्या से शुरू होता है ये यस नो इंट्रोगेटिव। जब भी क्या से शुरू हो तो हम लोग क्या करेंगे, वाज या वर को आगे कर देंगे, मतलब जो भी ऑक्सिलरी वर्ब होगा उसको आप क्या करिएगा, आगे कर दीजिएगा। तो यहाँ हमने क्या किया है, वाज या वर को आगे कर दिया है, फिर सब्जेक्ट होगा, फिर अगर नोट है तो नोट, फिर ओ डब्ल्यू है, फिर एक क्वेश्चन मार्क आपको डेफिनेटली देना। यह कब करना है मेरे भाई, जब क्या से सेंटेंस शुरू होगा तब आपको क्या करना है, ऑक्सिलरी वर्ब आगे कर देना है। जैसे मैं खुश हूँ तो I am happy, क्या मैं खुश हूँ, क्या शुरू किया, एम आई हैप्पी, मतलब क्या आगे लगा तो क्या किए, ऑक्सिलरी वर्ब को आगे कर दिए। तो उसी तरह से यहाँ पर देखिए हमारा है डब्ल्यू एच क्वेश्चन दूसरा नंबर, वाक्य के बीच में अब देखिए क्या रहेगा, क्यों, कैसे, कहाँ, कब, किन्हें, कौन, ये सब रहेगा बीच में, ई टी सी और भी कुछ रह सकता है, ठीक है, लगा रहता है। यदि ये सेंटेंस के बीच में होता है तो उसको डब्ल्यू एच क्वेश्चन इंट्रोगेटिव कहते हैं। कहिएगा डब्ल्यू एच क्वेश्चन क्या होता है, तो ये सब जो वर्ड है ना, क्यों का अंग्रेजी वाई, हाउ, मतलब ये तो या तो डब्ल्यू से स्टार्ट होगा या एस से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो बीच में रहेगा क्यों, कैसे, कहाँ, कब, किन्हें, कौन, ये सब, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चन इंट्रोगेटिव, ठीक है। तो देखिए इसके लिए करना क्या है, तो यही डब्ल्यू एच वर्ड को पहले लगा देना है, बाकी एक और से इसी तरह का बना देना है, ठीक है। मतलब यही वर्ड को पहले लिखना है, फिर वाज या वर जो लगेगा वो लगाना है, फिर सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर नोट, फिर ओ डब्ल्यू, ठीक है, अगर नोट है तो फिर वही क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क तो दोनों में होगा चूंकि इंट्रोगेटिव है। तो फाइनली हमने देखा कि क्या से यदि सेंटेंस शुरू होगा तो आज बार आगे कर देंगे, और यदि बीच में क्यों, कैसे, कहाँ, कब रहेगा तो उसी का पहले English लिखेंगे। वेरी सिंपल, जरा सा भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब चलिए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। यदि आपको क्लास अच्छा लग रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक भी कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए हम लोग फटाफट देखते हैं अब क्या है। देखिए क्या आप लोग बीमार थे, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्या से सेंटेंस शुरू है। तो यहाँ पर देखिए यू के अनुसार आप लोग का अंग्रेजी होता है यू, और यू के साथ देखिए क्या लगेगा, we, you, they, Ram and Shyam, plural subject, इस सब के साथ क्या लगेगा, वर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम लिख देते हैं वर, ठीक है, तो हो जाएगा वर यू. अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, बीमार का क्या हो जाएगा सर, तो ill, I double L L, और क्वेश्चन मार्क दे दीजिए। कुछ भी नहीं है इसमें, जरा सा भी टेंशन लेने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। एकदम वेरी सिंपल, आप चुटकी बजाते हुए इसको आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आप लोग देखते रहिए इसको, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमने लिखा है क्या वह लड़का, तो यहाँ पर देखिए वह लड़का का मतलब हो गया सिंगुलर, इसको हम बोलेंगे डाइट बॉय, ठीक है। अब सिंगुलर है तो क्या है यहाँ पर लगेगा ही, क्या लगेगा सर, तो यहाँ पर लग जाएगा आपका वाज, क्योंकि हमने यहीं पर बताया था आपको कोई भी सिंगुलर सब्जेक्ट हो तो क्या लगा देंगे, वाज लगा देंगे उसके साथ, ठीक है। तो वाज डाइट बॉय, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर दुखी का सर सेड, और क्वेश्चन मार्क तो भूलिएगा नहीं, क्वेश्चन मार्क भूलिएगा फिर आपका सेंटेंस गलत हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर है क्या मैं विद्यार्थी नहीं था, एकदम देखिए क्या से सेंटेंस शुरू है, तो यहाँ पर आई है, तो आई के साथ सर क्या लगता है, तो वाज, तो वाज आगे कर दीजिए, तो वाज आई। अब देखिए नोट भी लगा हुआ है, तो नोट कहाँ लगाना है पता है, वाज या वर एगो लगा दिए, फिर सब्जेक्ट हो गया मैं मतलब आई, फिर नोट है तो नोट लगा दिए, चलिए नोट लगा देते हैं, ठीक है। और अब देखिए क्या मैं विद्यार्थी नहीं था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा a student. Sir a student क्यों दे रहे हैं, क्योंकि इसलिए दे रहे हैं ए स्टूडेंट क्योंकि क्या मैं विद्यार्थी नहीं था मतलब एगो विद्यार्थी का, मैं मतलब ओनली वन, ठीक है। तो was I not a student. चलिए क्या वे लोग डॉक्टर थे, क्या करेंगे यहाँ बताइए। सबसे पहले यहाँ पर हो जाएगा दे, और दे के साथ आप क्या लगा दीजिएगा वर, ठीक है। और फिर यहाँ पर हो जाएगा नोट तो है नहीं तो डॉक्टर्स डायरेक्ट। सर यहाँ पर एस क्यों लगाए, क्योंकि वे लोग डॉक्टर थे का मतलब बहुत सारा डॉक्टर, एक से ज़्यादा डॉक्टर है, एक डॉक्टर नहीं है जो हम ये डॉक्टर लगाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल है, जरा सा भी आपको घबराने की जरूरत है नहीं, एकदम वेरी इजी, वेरी मतलब बहुत ईजी है, ठीक है। अब देखिए वह लड़का कौन था, तो ये सब जो आपके देख रहे हैं इसमें देखिए कौन है, क्यों है, कब है, क्यों है, तो हमने क्या बताया था, अगर यह सब रहे बीच में क्यों, कौन, कब, तो इन्हीं को पहले लगा दीजिए, तब वो आज बार लगाइए, ठीक है, क्योंकि यही क्वेश्चन उत्पन्न कर रहा है ना, तो पहले इसी को लगा देना है। तो चलिए कौन का अंग्रेजी सर क्या होता है, तो हूँ हो जाता है। अब देखिए वह लड़का है, तो वह लड़का तो डाइट बॉय, इसके अनुसार क्या लगाइएगा, डाइट बॉय मतलब सिंगुलर है तो वाज लगता है इसके अनुसार, तो हूँ वाज डाइट बॉय। अब तो कुछ है ही नहीं इसमें, कुछ रहेगा तब ना लगाएंगे। कौन का अंग्रेजी हूँ हो गया, वाज लग गया डाइट बॉय के साथ, ये सब्जेक्ट हो गया, अब कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो अब क्या लगाइएगा इसमें, आप कुछ नहीं है। उसी तरह से कि हम लोग क्यों दुखी थे, तो यहाँ पर देखिए मेरे भाई बहुत एकदम सिंपल है, जरा सा भी आपको घबराने की जरूरत है नहीं। तो यहाँ पर वाई हो जाएगा, यहाँ पर सबसे पहले क्या लगाइएगा वाई। अब देखिए वाई तो यहाँ पर हो गया, लेकिन अब क्या लगेगा, तो हम लोग हैं यहाँ पर, तो हम लोग का क्या हो जाएगा, देखिए हम लोग का वी, अब वी के अनुसार क्या लगा दीजिएगा, आर लगा दीजिएगा, तो वाई वर वी, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा सेड, ठीक है। देखिए बहुत ही सिंपल है, वाई वर we said, और, और कुछ इसमें था ही नहीं, तो जो क्वेश्चन वर्ड था वो हमने पहले लिख दिया है, फिर हमने इसको लिख दिया आसानी से, कोई दिक्कत इसमें है ही नहीं, बहुत ही ईजी है एकदम, आप इसको इमीडिएटली बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
और मतलब ये Basic सिखाने के बाद मैं आपको स्पीकिंग का वीडियो भी मतलब आपके लिए डालूंगा और मैं आपको शुरू से स्पीकिंग करने के लिए सिखाऊंगा English में। यदि आप सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसी चैनल पर अपलोड होगी, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम लोग चलते हैं, व्हेन लिखते हैं, ठीक है। तो व्हेन कब का हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये क्यों, कब, कौन, इसका भी मैंने English लिखाया था पिछले वीडियो में, use of am,is, are वाला, उसमें ज़रूर देख लीजिएगा यदि आप नहीं देखें तो, ठीक है। तो कब का हो जाएगा। उसके बाद देखिए मैं है तो वाज हो जाएगा, वाज I, और आई के बाद फिर सर नोट भी है तो नोट लगा दीजिए। देखिए जो स्ट्रक्चर करा था वही किए हम, ठीक है। डब्ल्यू एच वर्ड लगा दिया व्हेन। अब देखिए वाज या वर में एगो लगाना है कोनो तो एगो लगा दिए वाज, क्योंकि आई है। फिर नोट है नहीं लगा हुआ है तो नोट लगा दिए। फिर ओ डब्ल्यू अदर वर्ड, तैयार का क्या हो जाएगा सर, तो रेडी, ठीक है। तो क्या हो गया, when was I not ready, ठीक है। बहुत सिंपल है, घबराने की जरूरत नहीं है, मैं आपको स्पीकिंग करने के लिए भी सिखाऊंगा, ठीक है। अब देखिए वाई, तो वाई लगा देंगे क्यों का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर यू है तो क्या हो जाएगा, यू, यू के अनुसार, लेकिन पहले आपको वर लगाना होगा, तो वाई वर यू। उसके बाद देखिए लापरवाह का क्या हो जाएगा, केयरलेस, केयरलेस का मतलब ही हो जाता है लापरवाह, तो वाई वर you careless, ठीक है। बहुत आसान है, जरा सा भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है, एकदम इजी वे में आप इसको बना सकते हैं। तो इसके पहले मैंने बताया था मतलब, अ, शुरू वाला, एफर्मेटिव वाला, और इसमें हमने देखा निगेटिव और इंट्रोगेटिव दोनों को, ठीक है। तो ये वीडियो मुझे, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे ही वीडियो के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में हम लोग सीखेंगे use of shall be will be, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।